जीवित पुत्रिका की पौराणिक व्रत कता इस प्रकार है एक बार नैमी शारण के निवासी रिशियों ने संसार के कल्यानार्थ सूत जी से पूछा है सूत जी कराल कलीकाल में लोगों के बालक किस तरह दिरगाई होंगे सूत जी बोले जब द्वापर का अंत और कल्यूग का आरम था उसी समय बहुत सी शोककल इस्तरियों ने आपस में सलाह की कि क्या इस कली में माता के जीवित रहते पुत्र मर जाएंगे जब वे आपस में कुछ निर्णय नहीं कर सकी तब गौतम जी के पास पूछने के लिए जब उनके पास पहुची तो उस समय गौतम जी आनंद के साथ बैठे थे उनके सामने जाकर उन्होंने मस्तक जुका कर परणाम किया तदंतर इस्तरियों ने पूछा है प्रभू इस कली युग में लोगों के पुत्र किस तरह जीवित रहेंगे इसके लिए कोई वरत या त अश्वध थामा के द्वारा अपने बेटों को मरा दे करसा पांडग बड़े दुखी हुए तो पुत्र के शोक्षे ब्याकुल होकर दोरपती अपने सक्यों के साथ ब्रह्मन श्रेष्ट धौमे के पास गई और उसने धौमे से कहा है विपेंद्र कौन सा उपाय करने से ब वहीं रहने लगा एक दिन आधी रात के समय पुत्र के सोक से ब्याकुल कोई स्तुरी रोने लगी क्योंकि वह अपने बेटे के दर्सन से निराश हो चुकी थी उसका पुत्र मर चुका था वह रोती हुए कहती है हाई मुझ बुड़ी माता के सामने मेरा बेटा मारा जा रह को खा जाता है इस पर दयालू राजा ने कहा माता अब तुम रो मत आनद से बैठो मैं तुम्हारे बच्चे को बचाने का यतन करता हूं ऐसा कहकर राजा उस थान पर गया जहां गरुड आकर प्रती दिन मास खाया करता था उस समय गरुड भी उस पर तूट पड़ा और मा कोई देवता हो कौन हो तुम तो मनुष्य नहीं जान पड़ते हो अच्छा अपना जन्म बताओ कुल बताओ पीड़ा से ब्याकुल मन वाले राजा ने कहा है पक्षिराज इस तरह के प्रशन करना व्यार्थ है तुम अपने एक्छा भर मेरा मास खाओ यह सुनकर गरुड रुक गए और बड़े आदर से राजा के जन्म और कुल की बात पूछने लगे राजा ने कहा मेरी माता का नाम शेवया है और मेरे पिता का नाम शाली वहान है सूर्य वंश में मेरा जन्म हुआ और जीमुत वहन मेरा नाम है राजा की द्यालुता देखकर गरुर ने कहा कि हे महाभाग तुमारे मन में जो अबिलाशा हो वह वर मांगो राजा ने कहा हे पक्षी राज यदि आप मुझे वर दे रहे हैं तो वर देजिये कि आपने अब तक जिन प्राणियों को खाया है वह सर जीवित हो जाएं हे स्वामिन आपसे आप यहां बालकों को ना खाये और कोई ऐसा उपाय करें जहां जो उत्पन हो वे लोग बहुत दिनों तक जीवित रहें दोमे ने कहा पक्षी गरूर राजा को वरदान देकर स्वैम अमरित के लिए नाग लोग चले गए वहां से अमरित लाकर उन्होंने मरेवे मनुश्यों की हड़ियों पर बरसाया ऐसा करने से सब लोग जीवित हो गए जिने पहले गरूर ने खाया था राजा के त्याग और गरूर की किरपा से वहां सभी के कस्ट दूर हो गए उस समय राजा के शरीर की सोभा दूनी हो गई थी राजा की द्यालुता देखकर गरूर ने फिर कहा मैं संसार के कल्यानार्थ एक और वरदान दूंगा आज अच्विन कृष्ण सप्तमी से रहित सुब अस्टमी है आज की तेरलोक्य से पूजित दुर्गा अम्रित प्राप्त करने के अर्थ में जीवित पुत्रिका कहलाई है सो इस तिथी को जो सिरियां उस जीवित पुत्रिका की और कुष्य आकरती बनाकर तुम्हारी पूजा करेगी तो दिनों दिन उसका सवभागे बढ़ेगा और वंश भी बढ़ता रहेगा हे महाबाग इस विशय में विचार करने की अवशक्ता नहीं है हे राजन सब्तमी से रहित और उद्यातिति की अस्टमी को व्रत करें यानि सब्तमी विरुद अस्टमी जिस दिन हो उस दिन व्रत ना करें शुद्ध अस्टमी को व्रत करें और नम्मी को वापस चले गए धौम में दुरापती से कहते हैं हे देवी मैंने यह अतिशे दुरलब व्रत तुमको बताया है इस व्रत को करने से बच्चे दिरगाई होते हैं हे देवी तुम भी पुर्वोक्त विधी से यह व्रत और दुरगा जी का पूजन करो तुमें अभी लाशित फल प्राप्त होगा मुनिराज धौमे की बात सुनकर दुरापती के हिर्दय में एक बार कौतुहल उत्पन हो और पूरवासनी इस्तरियों को बलाकर उनके साथ यह उत्तम व्रत किया गौतम ने कहा यह व्रत इनके प्रभाव को किसी एक चिल ने सुन लिया और अपनी सकी स चाख़ा पर बैठकर उस चिल दे और उस व्रिश के खोते में बैठकर सियारी ने भी यह ब्रत किया फिर वही चिल किसी उत्तम ब्रांबन के मुख से यह कथा सुन आई और पीपल के खोते में बैठी हुई अपनी सकी को सुनाया तो यह उसी समय शप से भरेवे शमसान में पहुची वहां उसने इक्षा भर मास खाया और भोजन किया और चिल्ल बिना कुछ खाये पिये रह गई और सवेरा हो गया सवेरे वे गौशाला में गई और गौका दूत पिया इस तरह नम्मी को उसने पारण किया कुछ दिनों के बाद दोनों मर गई और अयोध्या में किसी धनी बपारी के घर में जन्मी सायोग से उन दोनों का जन्म एक ही घर में हुआ इसमें सियारी जेस्ट हुई और चिल्ले छोटी वे दोनों सभी सुब लक्षनों से युक्त थी इसलिए बड़ी लड़की कासिराज के और छोटी उसके मंतरी के साथ ग्रह पात अगनी के साम ने विदी पूर्वक ब्याहई गई पूर्व जन्म के करमफल से वह म्रिग नैनी रानी हुई जिस किसी भी संतान को उत्पन करती वह मर जाती और पुम्जन्म की बातों को स्मर्ण करने वाली मंतरी की पतनी ने अस्ट वश्वों के सरदिश तेजवसी आठ बेटे उत्पन जहां मेरे बेटे गए हैं अर्थात इन्हें मार डालो ये संकर राजा ने उस मंतरी के पुत्रों को मारने के लिए कई परकार के उद्योग किये पर मंतरी की पतनी ने जीवित पुत्रिका के पुन्यवल से बचा लिया एक दिन राजा ने अपने आदमियों से उन पुत्रों का सिर कटबा कर पिटारी में रखवाया और वह पिटारी उनकी माता के पास भेज दिया किंतिवे आठो शिर बेज किमती जवारात हो गए और भले चंगे आठो लड़के अपनी माता के पास वापस चले आए उनको जीविद देखकर राजपत्नी को बड़ा बिसमे हुआ अंतमे वह मंतरी की पतनी के पास आई और उसने पूछा बहन तुमने कौन सा ऐसा पुन् तुमने वरत के नियमों का भली भाती पालन नहीं किया और मैंने किया था इसी दोस से बहन तुम्हारे बेटे जीवित नहीं रहते ओ राजरानी अब भी तुम उस जीवित पुत्री का वरत को करो तो तुम्हारे बेटे दिरगाई होंगे मैं तुमसे सच सच कह रही हूँ उसके कथा अनुसारानी ने व्रत किया तभी से उसके कई बेटे सुंदर और दुर्गाई होकर बड़े-बड़े राजा हुए सूत जी कहते हैं कि सब परकार का आनन्द देने वाला मैंने यह धिविय व्रत बतलाया है इस तरह यहां चिरन जीवी संतान चाहती है तो विद्धी पुर्भा किया है ब्रत करें इस परकार जीवी पुत्रिका ब्रत की पौरानी कथा